हेलो फ्रेंड्स, आज मैं Review कर रही हूँ Electric Scooty जो हमने अभी भी ली है। तो इसके क्या फ़ायदे? ये स्कूटी बच्चों के लिए और थोड़ा एजड जो हैं उनके लिए और लेडीज़ के लिए तो बेस्ट है। फ्रेंड्स, ये स्टेला कंपनी का S C two thousand model है। फ्रेंड्स, इसमें क्या क्या फ़ंक्शंस हैं और साथ में एक्सप्लेन भी कर रही हूँ। फर्स्ट है रिमोट कीरिंग। जो कीरिंग है इसका रिमोट की तरह काम करता है। उसमें तीन ब्लॉक विद तीन फ़ंक्शंस हैं। लॉक हो जाएगा, अनलॉक हो जाएगा, प्रेस करने पर लॉक हो जाएगा और प्रेस करने पर अनलॉक हो जाएगा। कीरिंग से ही आप कर सकते हो। और एक अच्छा फ़ंक्शन है सिक्योरिटी अलार्म। अगर कोई स्कू, स्कूटी को चुराने की कोशिश करेगा तो अलार्म ऑन हो जाएगा और आपको पता चल जाएगा किसी ने आपकी स्कूटी को मूव किया है, जैसे कार में होता है। नेक्स्ट है ट्यूबलेस टायर। फ्रेंड्स, इसके दोनों टायर जो हैं ट्यूबलेस हैं। पंचर और हवा भरने की कोई टेंशन नहीं है, कोई झंझट नहीं है। हवा भरी जाती है, आप पंद्रह बीस दिन के बाद एक बार चेक कर सकते हो कि हवा थोड़ा कम हो गई है। वैसे तो ट्यूबलेस टायर है, हवा भरने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा इसमें फंक्शन है ये भी। और नेक्स्ट है पावर ब्रेक्स। ब्रेक भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, हल्की सी ब्रेक लगाने पर ही ब्रेक लग जाती है। अच्छा सिस्टम है ब्रेक का भी। नेक्स्ट है लाइट वेट। स्टैंड में लगाना और उतारना भी काफ़ी आसान है। साइड और सेंटर स्टैंड दोनों आसानी से लाइट वेट होने के कारण चलाना और बैलेंस बनाना भी आसान होता है, क्योंकि कई बार हमें होता है हम स्टार्टिंग में सीख रहे होते हैं तो हमारा बैलेंस नहीं बन पाता। तो आप अगर Electric Scooty लेते हो तो बैलेंस बनाना बहुत इजी हो जाता है। इसमें स्पीड कंट्रोल करने के तीन ऑप्शन है। फर्स्ट में ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर्स और सेकंड में आप थर्टी किलोमीटर पर आवर्स और थर्ड में forty to forty per hours हो सकती है। फर्स्ट में आप ट्वेंटी किलोमीटर ही रखें स्टार्टिंग में, और अगर एक बार आप स्पीड को सेट कर देते हो तो ट्वेंटी ही, अगर सेट की तो ट्वेंटी ही रहेगी। ये अच्छा ऑप्शन है इसमें। हेलमेट आप अपनी सेफ्टी के लिए यूज़ कर सकते हो। आप देख पा रहे हो कि एक स्कूटी के साथ एक ब्लू कलर का इस तरह से एसेसरी का पैकेट आया है। इसमें सब आ, सारी एसेसरी है। और देखिए इस बैटरी लगी हुई है, अच्छे है बैटरी, मतलब काफ़ी अच्छी है। और आप इस जगह पे हेलमेट और एक्स्ट्रा चीज़ें कुछ भी रख सकते हो।
इसमें हेलमेट और लाइसेंस रिक्वायर्ड नहीं है और बैटरी भी अच्छी है। अगर एक बार फुल चार्ज हो जाती है तो लगभग 80 किलोमीटर तक चलती है। उसे चार्ज करने के लिए थ्री पिन जैसे नॉर्मल जो होता है उसे आप चार्ज कर सकते हो। उसे चार या साढ़े चार घंटे लगता है चार्ज होने में। आप देख पा रहे हो स्क्रीन पर एक बैटरी है, इससे हम स्कूटी को चार्ज करते हैं। तो अच्छी है बैटरी काफ़ी। नेक्स्ट है, इसमें डिजिटल डिस्प्ले है, आपकी हर एक्टिविटी का डिस्प्ले दिखाई देगा। जैसे स्कूटी में आप ब्रेक लगाते हो या हॉर्न बजाते हो या कितनी बैटरी यूज़ हुई, सब आपको रेड कलर में शो होता है। तो अच्छा सिस्टम है, इससे पता चल जाता है कि हमारी बैटरी कितनी यूज़ हुई। आज मैंने स्कूटी का Review किया है। अगर फ्रेंड्स आपको अच्छा लगे तो आप अपनी फ्रेंड के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी Electric Scooty के बारे में जान सकें। Thank you.